नमस्कार, आज किसी कारण से पूरा खबर नहीं दे सका हूं, पर कल से पूरे 25 खबर आपको समय से मिलेंगे। तो आइए कुछ संक्षिप्त खबर जानते हैं। झारखंड में 246 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से बावन, बोकारो उन्नीस, चतरा पाँच, देवघर दस, धनबाद चौबीस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम अड़तालीस, गढ़वा बारह, गिरिडीह तीन, गोड्डा चार, गुमला तीन, हजारीबाग पाँच, जामताड़ा एक, खूंटी चार, कोडरमा चार, लोहरदगा पाँच, पलामू सत्ताईस, रामगढ़ एक, साहेबगंज चार, सरायकेला खरसावां आठ, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम दो मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चार हज़ार छः सौ अट्ठासी है, जबकि निन्यानवे हज़ार पाँच सौ बत्तीस लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ पाँच की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचासी लाख इक्यानवे हज़ार पचहत्तर है, जबकि उनासी लाख संतावन हज़ार दो सौ इकसठ लोग स्वस्थ हुए और एक लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ चार की मृत्यु हो गई। भारत में सैंतीस हज़ार एक सौ चौंसठ नए संक्रमित मिले हैं, जबकि इकतालीस हज़ार चार सौ पचास स्वस्थ हुए हैं। भारत में इस समय पाँच लाख चार हज़ार नौ सौ सोलह एक्टिव केस हैं, वहीं झारखंड में एक्टिव केस बयालीस सौ इक्यावन है। कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक का सिलेबस में चालीस प्रतिशत तक कटौती कर दिया गया है और सिलेबस जारी कर दिया गया है। आप व्हाट्सएप नंबर पर जुड़कर सिलेबस प्राप्त कर सकते हैं या साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। रेलवे ने नक्सल हमले की आशंका को लेकर अलर्ट पर है। तेजस्वी यादव के जन्मदिन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुभकामनाएं दी है। झारखंड के स्कूली बच्चों को अब डीजी ऐप के माध्यम से डिजिटल कंटेंट मिलेंगे। भाजपा माओवादी 8 नवंबर से 15 नवंबर तक खूनी क्रांति सप्ताह मना रहे हैं, जिसे लेकर राज्य भर के प्रशासन अलर्ट पर है। जमशेदपुर में तीन साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। यह घटना चार नवंबर की है, जबकि एफआईआर चार दिन बाद दर्ज कराई गई है। आउटसोर्स कर्मियों ने स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के आवास का घेराव किया है। उनका कहना है कि विभाग कोरोना काल में ड्यूटी करवाया पर अचानक हटा देना सही नहीं रहेगा। आम जनता की बात सुनने के लिए या आम जनता को शिकायत करने के लिए मंगलवार से ई समाधान पोर्टल की शुरुआत होगा। झारखंड के सभी जिलों में सर्दी के मौसम ने दस्तक दे दी है। बता दें, न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट देखने को मिली है। धन्यवाद। कल से आपको नियमित रूप से पच्चीस खबरें समय पर मिलते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.